Land For Jobमामले में बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव और उनके परिवार वालों की मुश्किलें बढ़ने वाली है। जी हां, आपको बता दें कि अब जमीन के बदले नौकरी घोटाले मामले में लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे Tej Pratap Yadav का भी नाम सामने आ गया है। अब तक तो tejashwiyadav और बेटियों के नाम इसमें शामिल थे, लेकिन अब Tej Pratap Yadav की भी मुश्किलें बढ़ने वाली है क्योंकि अब इनका नाम सामने आया है। कोर्ट ने कहा है कि इनके खिलाफ कोर्ट को पुख्ता सबूत मिले हैं कि इनके नाम पर बड़ी तादाद में जमीन का ट्रांसफर किया गया है और इन लोगों ने पद का दुरुपयोग किया है। ऐसे में मुश्किलें बढ़ने वाली है और इनके साथ अन्य जितने भी नाम थे उनको भी कोर्ट में तलब किया गया है और लालू प्रसाद यादव के दोनों बेटों को भी कोर्ट में तलब किया गया है। इस मामले में और भी अन्य लोगों का नाम सामने आ रहा था, जिसमें चार लोगों की मौत पहले ही हो चुकी है, लेकिन इन दोनों को कोर्ट में ने तलब किया है और कोर्ट ने यह जानकारी दी है कि इनके खिलाफ बहुत सारे सबूत मिले हैं, जिसमें कोर्ट के पास पुख्ता सबूत है कि इनके नाम पर बड़े पैमाने पर जमीनों का तबादला किया गया है और बड़े-बड़े जमीन इनके नाम किए गए हैं। मामला लैंड फॉर जमीन मामला है कि नौकरी के बदले, अ, जमीन के घोटाले मामले में लालू प्रसाद यादव के दोनों बेटों का नाम शामिल है। घोटाले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में अन्य आरोपियों को तलब किया गया है। कोर्ट ने सभी को सात अक्टूबर को पेश होने के लिए कहा है। प्रवर्तन निदेशालय ईडी ने छह अगस्त को ग्यारह आरोपियों के खिलाफ आरोप पत्र दायर किया था, जिनमें चार की पहले ही मौत हो चुकी है। कोर्ट ने मामले में मुकदमा चलाने के लिए प्रथम दृष्टता में प्राप्त सबूत हैं। कोर्ट ने कहा है कि बड़ी तादाद में जमीन का ट्रांसफर हुआ है, यादव परिवार द्वारा पद का दुरुपयोग किया गया है। कोर्ट ने कहा है कि यादव परिवार के नाम पर जमीन का ट्रांसफर हुआ है। कहा है कि लालू प्रसाद यादव मनी लॉन्ड्रिंग में शामिल थे। कोर्ट ने कहा है कि tejashwiyadav के खिलाफ भी मामले में पर्याप्त सबूत मिले हैं। किरण देवी ने मीसा भारती के नाम पर जमीन ट्रांसफर किया है, जिसके बदले किरण देवी के बेटे को नौकरी दी गई। इसमें किरण देवी के पति भी शामिल थे। कोर्ट ने कहा है कि एके इन्फोसिस्टम द्वारा बिहार की राबड़ी देवी, tejashwiyadav और Tej Pratap Yadav को दो हज़ार चौदह में बड़ी तादाद में जमीन ट्रांसफर किया गया। कोर्ट ने कहा कि Tej Pratap Yadav भी Lalu Yadav परिवार के सदस्य हैं और मनी लॉन्ड्रिंग में इनकी भूमिका से इनकार नहीं किया जा सकता है। कोर्ट ने कहा है कि मामले में Tej Pratap Yadav को समन जारी किया जाता है और अब इनकी मुश्किलें जो है बढ़ने वाली है। Tej Pratap Yadav का चार्जशीट में आरोपी ईडी ने नहीं बनाया था, लेकिन अदालत ने पाया है कि इससे तेज प्रताप को भी फायदा मिला है, इसीलिए अदालत ने Tej Pratap Yadav को आरोपी के तौर पर समन जारी कर दिया है। मामले में लालू प्रसाद यादव के परिवार की मुश्किलें बढ़ने वाली है, दोनों बेटों का नाम इसमें सामने आ गया है। ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें NBC24 पर। अगर ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं, पेज को फॉलो कर ले, यूट्यूब पर देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।